उत्तर प्रदेश में सक्त से सक्त कारवाई होने के बावजूद प्रदेश में दबंगों की दबंगई थमने का नाम नहीं ले रही है। ऐसा ही एक मामला गोरखपुर के केंट थानक्षेतर के रेलवे स्टेशन चौक के पास स्थित पेट्रोल पंप पर देखने को मिला। झाल हो एक मामला गोरखपुर के रेलवे स्थित प्रदेशन चौक के बावजूद प्रदेश में लेता है। बताया जा रहा है कि मारपीट में दो पेटरल पंप करमचारी को गंबीर चोटिल हो गए हैं जिनका इलाज सदर इस्पताल में हो रहा है तो गाली गुट्टा देने लगा कि जितना हमकार है उतना डालो इसके बाद भी तेल डालने के बाद भी आगे निकलने लगा गवा चलो जाने तो हो गया लेकिन फिर गाली देते हुए हुआ कि अमरा इस ताब भी बोल दिया उसको कुछ इसके इसी को चोटे भी आई है हमारे दो इस टाब को एक इस टाब को तो अभी गंभी चोटा है जो इस समय सदर हास्पिटल में एडिमिट रहे एक सिसी सीटे स्केंड डॉप्टर ने लिका है वोगा उसके बाद उसके चोटका पता च वहीं गायल करमचारी ने बताया कि सुबह ही पेट्रल पंप पर कुछ लोग पहुंचे और मामूली कहा सुनी होने के बाद दबंगों ने जम कर मारपीट की साथी गायल पंप करमचारी का कहना है कि इन दबंगों की खिलाफ सक्त से सक्त कारवाई की जाए पंप करने की जिए तो बाद गए दो प्रगे कमेंट करने के जिए अमेरेका नमारे इस्टाम भीडा से आदो उतना का लड़का था उसमें कहा ये जाईए आप उसके बार लोग उतर गए रहातावाई करने लेगे लोग किस तरह तुझे मार कितनी है अब मार पे लोग पाद में खाना बना जो है पल्टा था उसी तुझे लोग मारने दजी है फिलाल पुलिस को घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर जाना चाहिए और उन दबंग आरोपियों की तलाश कर बड़ी सबड़ी कारवाई करनी चाहिए पंजाब के स्री टीवी के लिए गोरखपुर से रुद्र प्रताप सिंग की रिपोर्ट जादा शेयर करें धन्यवाद